Okay students, <clears throat> good morning once again. देखिए आप ये जो ये पेज नंबर 22 है जो इसे हम लोग देख रहे हैं अभी एक ये एग्जाम्पल StoryBoard के माध्यम से बताने का कोशिश किया गया है, ये समझाने की कोशिश किया गया है StoryBoard के माध्यम से, जिसको हम लोग आपका अभी समझने की कोशिश करेंगे। जो चित्रकथा पट है, StoryBoard इसको कहते हैं हम लोग इंग्लिश में। इसमें देखिए लिख रहा है कि in government school Seemapur students want to celebrate a religious festival. एक सरकारी विद्यालय है, आप देख रहे हो गवर्नमेंट हाई स्कूल लिखा हुआ है, राजकीय माध्यमिक विद्यालय। और इस विद्यालय के अंदर में कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो धार्मिक त्यौहार मनाने का कोशिश कर रहे हैं या वो चाहते हैं, उनके अंदर इच्छा है, ठीक है। और इस ये जो ये जो StoryBoard है, ये जो आपका दिया हुआ है कॉलम, इसमें ये बच्चे आपस में डिस्कस कर रहे हैं और डिस्कस करके ये अपने जो सर हैं इनके स्कूल के जो टीचर हैं, ये उनको ये कुछ कहना चाहते हैं। वो कहते हैं इनको कि सर अगले महीने एक बहुत बड़ा त्यौहार आ रहा है, हमने स्कूल में कभी यह त्यौहार नहीं मनाया, क्या इस साल मनाएं? इसमें मेरे ख्याल से ही होना चाहिए। वो ऐसा डिस्कशन कर रहे हैं अपने टीचर्स के साथ कि अगला महीना कोई त्यौहार आ रहा है, हम लोग इसको सेलिब्रेट कर सकते हैं क्या। तो फिर यहाँ पे देखिए आप, ये जो StoryBoard में जो टीचर हैं चश्मिश महोदय, ये क्या बोल रहे हैं देखिए आप, I am afraid that is not possible Rekha. Rekha लड़की है, क्लास स्कूल में पढ़ती है, उसको बोलते हैं कि नहीं ये जो है मैं ऐसा मतलब कि आपका नहीं होना चाहिए। I am afraid that is not possible Rekha, ये संभव नहीं है। This is a government school, ये सरकारी स्कूल है। We can not give importance to any one religion, हम किसी भी एक धर्म विशेष को इम्पोर्टेंस या महत्व नहीं दे सकते हैं। Private schools may do that, government school do not celebrate any religion festivals, religious festival in the school premises. मतलब प्राइवेट स्कूल्स ऐसा कर सकते हैं, हाँ, may do that, but government school do not celebrate any religious festival. जो गवर्नमेंट स्कूल है वो किसी प्रकार का कोई, कोई, कोई जो है आपका मतलब ये नहीं कर सकता है, आपका मतलब कि दूसरा त्यौहार वो मना नहीं सकता है, ठीक है, मतलब कोई एक विशेष धर्म का। So most religious festivals are a public holiday so that we can celebrate this at home. और इसी कारण से जितने भी सरकारी कार्यालय होते हैं, सरकारी ऑफिसेज होते हैं, वो ऑफ रहते हैं जब हमारा हॉलीडे होता है किसी धर्म, धार्मिक सेलिब्रेशन को लेकर के और धार्मिक ये को लेकर के कि लोग हम इसको घर पे मना सकें, ठीक है। अब देखिए ये जो साथ में आ रही हैं, ये लड़की जो है डिसेबल्ड है, ये विकलांग है, बेचारी इन्होंने बैसाखी पकड़ा हुआ है, सो इनके लिए बहुत मतलब ठीक नहीं लग रहा है मुझे। आगे देखिए आप, anyway we were planning to celebrate it in our locality. वो लड़की क्या बोल रही है, खैर कोई बात नहीं, जब मास्टर साहब मना कर दिए तो बोली खैर कोई बात नहीं, हम लोग अपने मोहल्ले में इस तरह का त्यौहार मनाएँगे, अपने लोकेलिटी में मनाएँगे, ठीक है। तो ये जो बालक है बिल्कुल हाफ पैंट वाला, what he is saying, ये बोल रहा है, ये क्या बोल रहा होगा सोच सकते हैं आप, बताइए। इसने कहा होगा कि मैंने कभी इस नज़रिए से सोचा नहीं, मुझे लगता है स्कूल के बाहर हम कभी भी त्यौहार मना सकते हैं। मतलब सीधा सीधा यहाँ पे ये है कि फिर आगे देखिए इसमें लिखा हुआ है कि in the above school, above Storyboard the celebration of the religious, religious festival within the school would have been a violation of the government policy of treating all religious religion equally. मतलब जो गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि सभी धर्म को हम समान रूप से मानेंगे और सभी धर्म को हम समान इक्वालिटी से ट्रीटमेंट करेंगे, तो अगर स्कूल के अंदर, गवर्नमेंट स्कूल के अंदर अगर कोई एक धर्म से रिलेटेड कोई त्यौहार सेलिब्रेट किया जाता है तो ये उस नीति के, उस पॉलिसी के अगेंस्ट होगा, क्योंकि जो गवर्नमेंट है वो सबका है, गवर्नमेंट और गवर्नमेंट का जो भी अथॉरिटी है या जो भी आपका इंस्टीट्यूशंस है उसमें हर कम्युनिटी, हर समुदाय, हर धर्म के लोग रहेंगे। सपोज that मान लीजिए अगर कोई गवर्नमेंट स्कूल है, उसके अंदर हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं, <coughs> सिख भी हैं, ईसाई भी हैं, तमाम लोग हैं, और कोई एक धर्म का लेकर के मनाया जाए, अभी इक्कीस तारीख को बकरीद आने वाली है, बकरीद मनाई जाए, तो हर हम हर हर किसी के रिलीजन को हम लोग को मतलब सम्मान की नज़र से देखना चाहिए, रिस्पेक्ट की नज़र से देखना चाहिए। फिर भी अगर मान लीजिए जो अदर आपके रिलीजन्स के लोग होंगे, हाँ, या जो भी होंगे, वो अगर कंफर्ट फील नहीं करते हैं उस चीज़ को लेकर के स्कूल के अंदर में, तो ये मतलब उचित नहीं हो पाएगा एक तरह से। इस कारण से जो है आपका ये गवर्नमेंट का जो पॉलिसी है कि सबको हम समान इक्वली ट्रीट कर रहे हैं, इसके अगेंस्ट हो जाएगा अगर आप कोई एक धर्म विशेष, एक रिलीजन्स को लेकर के कोई आपका, आप कोई कार्यक्रम मनाते हैं, ठीक है, कोई ये करते हैं आप। देखिए लिख रहा है फिर कि government school can not promote any one religion either in the in their morning prayers. यहाँ तक ये भी लिखा हुआ है कि स्कूल जो है मॉर्निंग प्रेयर्स में किसी रिलीजन के संबंधित जो प्रेयर होगा, किसी धार्मिक से जुड़ा हुआ कोई प्रेयर, उसके लिए भी आपको जो है वो नहीं कर सकता है, ठीक है, हाँ, ऐसा नहीं कर सकता है वो कि कोई धार्मिक प्रेयर या रिलीजियस सेलिब्रेशन मनाए। This rule does not apply to private school, मगर ये प्राइवेट स्कूल पे नहीं होता है, क्योंकि सरकारी जो स्कूल है उसके अंदर आप जान रहे हैं कि जो भी आपका फंड्स आते हैं, जो पैसे आते हैं, या पूरे सरकार के ही अंडरटेकन में वो रहता है और सरकार ही खर्च करता है, चाहे वो टीचर्स का पेमेंट करना हो या स्कूल के बिल्डिंग्स वगैरह इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना हो, तो सरकार का जहाँ भी आपका मतलब अंश जाएगा, उसका पार्ट जाएगा, उसका खर्चा होगा, उसका पैसा जाएगा, और जो अथॉरिटी सरकार की होगी वहाँ पे इस प्रकार का क्रियाकलाप एक्टिविटी नहीं हो सकता है। इस StoryBoard से हम लोग यही देखने का प्रयास कर रहे हैं बच्चों। आप लोग समझिए इसको बढ़िया से, कोई प्रॉब्लम होगा तो मुझे पूछना है। आप लिख रहे हैं in the StoryBoard discuss the answer given by the teacher. Okay, इसको फिलअप करिएगा आप लोग, मैंने जो कहा है उसको। Okay student.